नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी दामा के साथ। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं गेहूं के बीज की और उसकी मात्रा की भी बात करेंगे किसान भाइयों, क्योंकि तीन तरह के बीज ये हमें उपलब्ध हो पाते हैं और तीनों ही बीजों की किसान भाइयों मात्रा अलग अलग बिजाई की जाती है। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ किसान भाइयों, ये तीन बीज कौन कौन से हैं। फाउंडेशन, सर्टिफाइड और एक होता है किसान भाइयों हमारे घर का बीज, जो पिछले वर्ष हमने गेहूं बुआई किया था उससे हमें अनाज प्राप्त होता है, उससे भी हम बिजाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं किसान भाई फाउंडेशन बीज की। इसे आधारिय बीज भी आप कह सकते हैं। इस फाउंडेशन बीज की क्या विशेषता है वो भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। देखिए, इसको लेने के बाद हम तीन वर्ष तक इससे अपना घर का बीज बना करके इसको उगा सकते हैं। यानी कि चौथे वर्ष अगर हमें गेहूं की बिजाई करनी होती है तो हमें नया बीज लेना पड़ता है। तो किसान भाई, ये तो हुई इसके बुआई की बात। अब बात कर लेते हैं इसके दानों की। तो किसान भाई, जिस वर्ष आप पहली बार इसको लेकर के बुआई करते हैं, इसका दाना साइज में और अनाज के मुकाबले थोड़ा बारीक रहता है और जैसे ही हम इसकी बिजाई करते हैं तो हमारी फसल तैयार हो जाती है, तो इसके दाने का साइज थोड़ा बढ़ जाता है। और जैसे अगले वर्ष किसान भाई हम उस बीज से इसकी बिजाई करते हैं तो उससे अगले वर्ष इसकी पैदावार काफ़ी ज़्यादा हमें मिल जाती है, यानी कि दाने का साइज काफ़ी मोटा इसका अगले वर्ष हो जाता है। और तीसरे वर्ष भी किसान भाइयों इसका साइज काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन चौथे वर्ष ये बुआई के योग्य नहीं रहता है, यानी कि आपको चौथे वर्ष नया बीज लेकर के ही बोना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों फाउंडेशन बीज की मात्रा की कि आप कितना बीज इसका लेकर के बिजाई कर सकते हैं। तो देखिए, 40 किलोग्राम से 45 किलोग्राम एक एकड़ में आप इसकी बिजाई कर सकते हैं। तो ये बात हुई किसान भाइयों फाउंडेशन की, आधारिय बीज की। अब बात कर लेते हैं सर्टिफाइड बीज की। तो सर्टिफाइड बीज यानी कि प्रमाणित बीज, ये किसान भाइयों जैसे ही हम लेकर इसकी बुआई करते हैं तो इसका दाना ठीक ठाक रहता है और हमें काफ़ी अच्छी इससे पैदावार मिल जाती है। और इस बीज को लेने के बाद किसान भाइयों हम दो वर्ष तक इसकी बिजाई कर सकते हैं, यानी कि इस बीज को हम दो वर्षों तक उगा सकते हैं। तीसरे वर्ष हमें दोबारा से नया बीज लेना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों इसकी मात्रा की। तो एक एकड़ में आप पचास किलो से पचपन किलोग्राम तक आप इसकी बिजाई कर सकते हैं। इससे आपकी काफ़ी अच्छी पैदावार आपको मिल जाएगी। और ये जो दोनों बीज किसान भाइयों मैंने आपको बताई है, फाउंडेशन यानी कि आधारिय बीज और सर्टिफाइड प्रमाणित बीज, तो इनकी कीमत में भी ज़्यादा अंतर नहीं है, बहुत ही कम कीमत का अंतर है। आप कोई भी इनमें से लेकर इसकी बिजाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किसान भाई जो हमारे घर का बीज है। तो देखिए, मैंने इनको दोनों को बता दिया है। अगर आपको आपने फाउंडेशन का बीज पहली वर्ष या उससे दूसरे वर्ष लेकर के उसकी बिजाई की है तो इस वर्ष भी आप उसकी बिजाई कर सकते हैं, यानी कि तीन वर्ष से अधिक का आपका ना हो। और किसान भाई सर्टिफाइड बीज अगर आपने बिजाई बुआई किया था पहले वर्ष तो इस वर्ष भी आप उससे बिजाई कर सकते हैं। लेकिन अगर इससे ज़्यादा अधिक टाइम उनको हो चुका है, तो आप उसकी बिजाई ना करें, वो अच्छी पैदावार आपको नहीं दे पाएगा। तो किसान भाइयों, इस तरीके से आप इनकी बिजाई कर सकते हैं। और घर के बीज की किसान भाइयों मैं मात्रा भी बता देता हूं आपको। तो 60 किलोग्राम से आप 65 किलोग्राम के बीच में इसकी मात्रा लेकर के बिजाई कर सकते हैं, क्योंकि किसान भाइयों जो हमारे घर का बीज होता है, पहले वर्ष जब हमने लान मशीन से या थ्रेसिंग से इसको थ्रेसिंग करते हैं तो किसान भाइयों इसके कुछ दाने अनाज के टूट जाते हैं, इस वजह से इसकी मात्रा हमें अधिक लेनी पड़ती है। और कुछ किसान भाइयों के अगर अनाज में थोड़ी देखिए डकन बीजन है तो उस हिसाब से वे मात्रा थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बना रखा है, अगर कोई किसान भाई देखना चाहता है तो वीडियो के अंत में मैं आई बटन पर दे दूंगा, आप क्लिक करके उसको देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ किसान भाइयों अगली वीडियो फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।